हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Exam Is On पे। तो एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ 5 मई 2020 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। आप वीडियो का एक्सप्लेनेशन ध्यान से सुनें, क्योंकि हर वीडियो के लास्ट में मैं दो क्वेश्चन वीडियो के एक्सप्लेनेशन से पुटअप करता हूँ। आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। Who was the Lokpal member died due to COVID nineteen? तो कोविड नाइन्टीन के कारण मरने वाले लोकपाल मेंबर कौन थे? अजय कुमार जी थे। इनका पूरा नाम था अजय कुमार त्रिपाठी जी। रिसेंटली इनका निधन कोविड नाइन्टीन यानी कोरोना वायरस से हो गया। ये लोकपाल के मेंबर थे। आप सभी को याद है लोकपाल एक्ट 2013 में पास हुआ था। उसके तहत लोकपाल में सदस्यों की संख्या जो है 9 होती है, जिसमें एक आपका चेयरपर्सन होता है और बाकी 8 मेंबर होते हैं। 8 में से आपके 4 जो है जुडिशियल होते हैं और 4 होते हैं नॉन जुडिशियल। उन्हीं 4 जुडिशियल मेंबर्स में से एक थे आपके Ajay Kumar Tripathi ji. Recently corona virus के कारण इनका निधन हो गया। इस समय इंडिया के लोकपा-, लोकपाल कौन है? तो इंडिया के लोकपाल हैं पीसी घोष, पिनाकी चंद्र घोष जी। मैं बता दूं आपको, लोकपाल एक्ट 2013 में पास हो गया था, लेकिन लोकपाल का गठन आप याद रखिएगा मार्च 2019 में हुआ था, तो इतना आप याद रखेंगे। रिसेंटली अजय कुमार त्रिपाठी जी का निधन हो गया। मैं बता दूं लोकपाल बनने से पहले ये छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस भी रह चुके थे। तो कोरोना वायरस के कारण इनका निधन हो गया, लेकिन आप देख सकते हैं गवर्नमेंट ने वाइन शॉप्स और शराब की दुकानें खोल दी कोरोना वायरस के कारण, और वहाँ की हालत इतनी ख़राब है कि मुझे नहीं लगता कि कितने लोगों को इन्फेक्शन होगा कोरोना का। गवर्नमेंट अपना रेवेन्यू बनाने के चक्कर में लोगों की जान से खिलवाड़ कर रही है और ये सही तरीका नहीं है। मुझे हरिवंश राय बच्चन जी की एक लाइन याद आती है कि बंद रहेंगे मंदिर मस्जिद, खुली रहेगी मधुशाला। तो आज वही हाल आ गया है इंडिया का कि मंदिर मस्जिद तो बंद है, लेकिन मधुशाला को ओपन कर दिया गया है सिर्फ रेवेन्यू बढ़ाने के लिए। लोगों की जान की परवाह गवर्नमेंट को बिल्कुल नहीं है। तो आपके अजय कुमार त्रिपाठी जी का निधन हो गया। ये हमारे लोकपाल थे और लोकपाल के चेयरपर्सन है पीसी घोष। मैंने आपको बता दिया 9 मेंबर होते हैं, जिनमें से एक चेयरपर्सन होता है और फोर फोर मेंबर होते हैं जुडिशियल और नॉन जुडिशियल। आप इतना जरूर याद रखिएगा कि लोकपाल में वर्तमान में जो सेक्रेटरी हैं उनका नाम है बृज कुमार अग्रवाल जी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, who released R and D statistics indicators report for 2019 and 20? Research and development statistics and indicators report 29-20 के लिए किसने जारी की है? Recently department of science and technology ने R and D statistics and indicators report जारी की है। इसमें जो एनालिसिस आया है उसको मैं बता देता हूं आपको। इस रिपोर्ट का कहना है गवर्नमेंट में आर एंड डी एक्सपेंडिचर 2008 से लेके 2018 के बीच में 3 गुना बढ़ा है। गवर्नमेंट are and D expenditure 2008 से लेके 2018 के बीच 3 गुना बढ़ा है और per capita R and D expenditure में 1.5 गुना की यानी कि 1.5 गुने की ग्रोथ देखी गई है। तो per capita R and D expenditure और government R and D expenditure दोनों अलग-अलग आप याद रखिएगा। इसके अलावा इस रिपोर्ट में कहा गया है कि इंडिया साइंस पब्लिकेशंस यानी जो साइंस के जर्नल प्रकाशित होते हैं उनमें वर्ल्ड पे थर्ड नंबर पे है। तो साइंस पब्लिकेशन में इंडिया थर्ड नंबर पे है और वहीं पेटेंट एप्लीकेशन पे इंडिया वर्ल्ड में 9 नंबर पे है।
फर्स्ट नंबर पे पेटेंट एप्लीकेशन में कौन है? चाइना है। सेकंड पे यूएसए है। तो उसी तरह से इन्होंने कहा है अपनी R and D statistics and indicators report में कि इंडिया पेटेंट एप्लीकेशन में नाइन्थ नंबर पे है और साइंस पब्लिकेशन पे थर्ड नंबर पे है। ये पेटेंट जो ये आपका R and D statistics and indicators report जारी की गई है, तो ये किस आधार पर जारी की गई है? देखिए, एक N S T M I S national science and technology management information system, जो department of science and technology के अंतर्गत एक डिवीजन है, उसने एक सर्वे कंडक्ट करवाया था 6800 इंस्टीट्यूशन में, उसी के आधार पे ये रिपोर्ट प्रिपेयर की गई है। तो N S T M I S ने सर्वे कंडक्ट करवाया था, उसी के आधार पे आपकी research and development statistics and indicators report prepare की गई थी, जिसको department of science and technology ने जारी किया है। Ministry of science and technology के अंतर्गत आता है। और जब भी आप यहाँ पे देखें सत्यमेव जयते, तो आप याद रखिएगा मुंडकोपनिषद से लिया गया है सत्यमेव जयते वाक्य, यानी सत्य की ही विजय होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच इंडियन बैंक लॉन्च्ड हम हार नहीं मानेंगे सॉन्ग। तो कोरोना वायरस से निपटने के लिए और लोगों को मोटिवेट रखने के लिए हमारी एच डी एफ सी बैंक ने हम हार नहीं मानेंगे सॉन्ग रिलीज़ किया है। देखिए, इसको बनाया तो एच डी एफ सी ने फाइनेंस उपलब्ध करवाया है, लेकिन इसमें भागीदारी किसकी है? तो ए आर रहमान और जो फेमस लिरिसिस्ट हैं, क्या नाम है उनका, प्रसून जोशी, उन लोगों ने मिलकर बनाया है हम हार नहीं मानेंगे सॉन्ग को। तो एच डी एफ सी की तरफ से हम हार नहीं मानेंगे सॉन्ग को लॉन्च किया गया है, we will not lose. H D F C की बात करें यानी हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कॉर्पोरेशन की स्थापना हुई थी अगस्त 1994 में। हेडक्वार्टर है इसका मुंबई में और एम डी एंड सी ई ओ हैं इसके आदित्य पुरी जी, यानी मैनेजिंग डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं आदित्य पुरी जी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं। हाँ, एच डी एफ सी के विषय में एक बात और बता दूं, एग्जाम में जब भी आपसे ये सवाल आए कि मार्केट कैपिटलाइजेशन के अनुसार इंडिया की लार्जेस्ट बैंक कौन सी है, तो एच डी एफ सी है, एस बी आई नहीं है, आप याद रखिएगा। एस बी आई की मार्केट कैपिटलाइजेशन कितनी है? 1.6 लाख करोड़, जबकि एच डी एफ सी की मार्केट कैपिटलाइजेशन है 5 पॉइंट लाख करोड़, यानी लगभग 3 गुना है मार्केट कैपिटल वैल्यू के हिसाब से। तो ऐसे नॉर्मल वे में देखें तो अगर ब्रांचेस के हिसाब से या और किसी हिसाब से, खातों की संख्या के हिसाब से, तो एस बी आई इंडिया की लार्जेस्ट बैंक है। और मार्केट कैपिटल के हिसाब से देखें तो इंडिया की लार्जेस्ट बैंक है आपकी एच डी एफ सी। और मार्केट कैपिटल क्या होता है? एक शेयर की market value into all और शेयर, यानी जितने भी शेयर्स होते हैं उनसे एक शेयर की मार्केट वैल्यू को मल्टीप्लाई कर देने पर उस कंपनी की मार्केट वैल्यू निकल आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which steel company withdrawal its membership from ISA, यानी इंडियन स्टील एसोसिएशन से किस स्टील कंपनी ने अपनी मेंबरशिप का विड्रॉल कर लिया है? रिसेंटली टाटा स्टील ने ऐसा किया है। जो टाटा स्टील के सीईओ थे टी वी नरेंद्रन जी, वो आईएसए यानी इंडियन स्टील एसोसिएशन के प्रेसिडेंट थे। रिसेंटली उन्होंने आईएसए के प्रेसिडेंट पद से भी रिजाइन कर दिया है। तो इस प्रकार से टाटा स्टील आईएसए से बाहर हो गया है इंडियन स्टील एसोसिएशन से। बात करते हैं इंडियन स्टील एसोसिएशन की। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में।
मैं बता दूं आपको, डोमेस्टिक और ग्लोबल लेवल पर ये स्टील इंडस्ट्रीज़ की वॉइस के तौर पे कार्य करता है, यानी जितनी भी स्टील इंडस्ट्रीज़ हैं उनसे मिलकर ये एसोसिएशन बना है जो इंडियन स्टील इंडस्ट्रीज़ की वॉइस के तौर पे ग्लोबल और डोमेस्टिक दोनों लेवल पे काम करता है। रिसेंटली टाटा स्टील ने आईएसए से अपनी सदस्यता विड्रॉल कर ली है। और टाटा स्टील के सीईओ कौन है? टीवी नरेंद्रन जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Bannerghatta national park started animal adoption programme located in which state? Recently Bannerghatta national park ने एनिमल एडॉप्शन प्रोग्राम लॉन्च किया है। आपको बताना है बेनरघट्टा नेशनल पार्क किस स्टेट में है? तो कर्नाटका के बेंगलुरु में है आपका बेनरघट्टा नेशनल पार्क, हाथियों के लिए फेमस है। रिसेंटली इसने एनिमल एडॉप्शन प्रोग्राम लॉन्च किया है। इसका मतलब ये नहीं कि आप गोद में ले लेंगे, क्योंकि किंग कोबरा को भी इस प्रोग्राम में शामिल किया गया है, यानी किंग कोबरा को भी एनिमल एडॉप्शन प्रोग्राम में शामिल किया गया है। लॉकडाउन चल रहा है, खाना अवेलेबल नहीं है चिड़ियाघर के या नेशनल पार्क के जानवरों के लिए, तो अगर कोई अडॉप्शन ले लेता है तो उनके लिए फैसिलिटी प्रोवाइड करवाएगा वो बंदा। इसीलिए बेनरघट्टा नेशनल पार्क ने एनिमल एडॉप्शन प्रोग्राम लॉन्च किया है। बेनरघट्टा नेशनल पार्क कर्नाटका में स्थित है, आप इतना याद रखेंगे, कर्नाटका की कैपिटल बेंगलुरु में। 1974 में बेनरघट्टा को नेशनल पार्क का टैग दिया गया था, हालांकि ये अभी भी एक जू के तौर पे ही कार्य करता है। कर्नाटका के सीएम कौन है? बी एस येदियुरप्पा। गवर्नर हैं वजू भाई वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं, RBI cancelled banking licence of CKP cooperative bank located in which city? तो सीकेपी कोऑपरेटिव बैंक का लाइसेंस आरबीआई ने कैंसिल कर दिया है। किस शहर में स्थित थी ये? मुंबई में स्थित थी सीकेपी कोऑपरेटिव बैंक। आरबीआई ने लाइसेंस क्यों कैंसिल कर दिया है? क्योंकि ये सीएआर कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो को 9% मेंटेन करने में विफल रही है। आरबीआई की गाइडलाइंस के अनुसार हर एक बैंक को कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो 9% या उससे ऊपर मेंटेन करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि सडन लिक्विडिटी क्रंच हो तो वो अपने कस्टमर्स को उसमें से पैसा प्रोवाइड कर सके। सीकेपी कोऑपरेटिव बैंक ये मेंटेन करने में फेल हो गई, इसलिए आरबीआई ने उसका बैंकिंग लाइसेंस ही कैंसिल कर दिया। और आरबीआई को ये पावर कैसे मिलती है? जो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 में पास हुआ था, उसके तहत आरबीआई को बैंकों का रेगुलेशन करने की पावर दी गई है, जिसमें वो बैंकों का लाइसेंस भी कैंसिल कर सकता है। अब बात करते हैं आरबीआई की। Reserve bank of India RBI act 1934 के द्वारा 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हुई थी कोलकाता में। हिल्टन यंग कमीशन की सिफारिश के आधार पर आरबीआई की स्थापना हुई थी, आप याद रखिएगा। आरबीआई का हेडक्वार्टर बाद में कहाँ ट्रांसफर कर दिया गया? तो मुंबई में, कोलकाता से मुंबई, वर्तमान में हेडक्वार्टर मुंबई में है। आरबीआई के फर्स्ट गवर्नर कौन थे? ऑसबॉर्न स्मिथ आरबीआई के फर्स्ट गवर्नर थे। फर्स्ट भारतीय गवर्नर कौन थे? सी डी देशमुख आरबीआई के फर्स्ट भारतीय गवर्नर थे। और वर्तमान में कौन से गवर्नर हैं? ट्वेंटी फिफ्थ गवर्नर हैं शक्तिकांत दास जी। मैं बता दूं, कभी-कभी आपसे एग्जाम में ये पूछ लेते हैं कि आरबीआई का नेशनलाइजेशन कब किया गया था, तो 1949 में बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट भी पास हुआ था और आरबीआई का नेशनलाइजेशन भी 1949 में किया गया था। और कभी-कभी ये भी पूछते हैं कि आरबीआई एक्ट की किस शेड्यूल में शेड्यूल कॉमर्शियल बैंक को रखा गया है। तो आरबीआई एक्ट 1934 की सेकेंड शेड्यूल में शेड्यूल कॉमर्शियल बैंक को रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Thrissur Pooram an annual Hindu festival is organised in which state? Recently Kerala में त्रिशूर फेस्टिवल मनाया गया है। यहाँ आप देख सकते हैं कई सारे हाथियों का झुंड है। ये फेमस हिंदू फेस्टिवल है जो त्रिशूर केरला में मनाया जाता है। केरला में राजा राम वर्मा थे, उन्होंने इस फेस्टिवल की स्टार्टिंग की थी। तब से लेके आज तक प्रत्येक वर्ष त्रिशूर पूरम फेस्टिवल हिंदू त्यौहार के तौर पर मनाया जाता है और ये हाथियों को सजाया जाता है। इसमें आप याद रखिएगा केरल का फेस्टिवल है। केरल के सीएम कौन है? पिनराई विजयन। आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के गवर्नर हैं केरल के। और केरल की वेम्बनाड लेक आप याद रखिएगा इंडिया की लॉन्गेस्ट रामसर साइट है। लॉन्गेस्ट बोल रहा हूँ, लार्जेस्ट कौन सी है? Sundarban delta largest Ramsar site है। लॉन्गेस्ट है वेम्बनाड लेक जो केरल में स्थित है। और इस समय केरल का एक national park Eravikulam national park बहुत चर्चा में है, आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं। Which Indian institution developed venture ecosystem for building a global network of ventures? तो वेंचर्स का ग्लोबल नेटवर्क बनाने के लिए वेंचर इकोसिस्टम को डेवलप किया है आपके आईआईटी हैदराबाद ने। आईआईटी हैदराबाद ने वेंचर इकोसिस्टम को निर्मित किया है ताकि वेंचर्स का ग्लोबल इकोसिस्टम बनाया जा सके। इसका पर्पस क्या है? इनोवेशन को और रिसर्च को बढ़ावा देना। इसके लिए आपके आईआईटी हैदराबाद ने हांगकांग स्थित न्यू फ्रंटियर कैपिटल मैनेजमेंट नामक फिनेंशियल फर्म से कोलैबोरेशन किया है। तो जो आपकी new frontier capital management firm है उसके साथ आईआईटी हैदराबाद ने कोलैबोरेशन किया है और उसके साथ मिलकर वेंचर इकोसिस्टम नामक एक इंस्टीट्यूशन डेवलप किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं। Which Indian payment system launch two voice based application for merchants? तो रिसेंटली दो वॉइस बेस्ड एप्लीकेशन मर्चेंट्स के लिए भारत पे ने लॉन्च किया है। इसकी खासियत यह है कि आपको मोबाइल टच किए बिना आपके अकाउंट में पेमेंट की रिसीविंग के विषय में बता देगा। और दूसरा ऐप ये है कि आपका अमाउंट क्या है, यानी बैलेंस क्या है आपके अकाउंट में, वो भी आपके मोबाइल को टच किए बना बिना, बिना बता देगा। तो भारत पे ने रिसेंटली ये दो वॉइस बेस्ड एप्लीकेशन लॉन्च किए हैं मर्चेंट्स के लिए, व्यापारियों के लिए। देखिए, पहले का नाम है पैसा बोलेगा, पैसा बोलेगा ऐप, और दूसरे का नाम है भारत पे बैलेंस। भारत पे बैलेंस से मोबाइल को आप बिना टच किए बैलेंस की जानकारी ले सकते हैं और पैसा बोलेगा ऐप से आप ट्रांजेक्शन की जानकारी ले सकते हैं बिना फ़ोन को टच किए हुए। क्योंकि कोरोना वायरस चल रहा है तो इस समय टचिंग से बचना चाहिए, इसीलिए भारत पे ने ये ऐप लॉन्च किया है। मैं बता दूं, जो भारत पे के सीईओ और फाउंडर हैं उनका नाम है अश्नीर ग्रोवर जी। तो भारत पे के सी भारत पे के सीईओ और फाउंडर हैं अश्नीर ग्रोवर जी। और रिसेंटली भारत पे ने चीफ बिजनेस ऑफिसर अपॉइंट किया है निशांत जैन को। तो आप निशांत जैन का नाम जरूर याद रखेंगे, चीफ बिजनेस ऑफिसर अपॉइंट किया गया है भारत पे द्वारा। मैं बता दूं, भारत पे इंडिया का पहला यूपीआई यानी unified payment interface based payment app है। इससे पहले कोई भी एप्लीकेशन नहीं था जिसमें यूपीआई की फैसिलिटी अवेलेबल थी। भारत पे का हेड ऑफिस हेड ऑफिस आपका नई दिल्ली में है, तो आप इतना याद रखेंगे। रिसेंटली दो वॉइस बेस्ड एप्लीकेशन भारत पे ने लॉन्च किए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिना एक्वेटिक वर्ल्ड चैंपियनशिप या फिर फिना स्विमिंग वर्ल्ड चैंपियनशिप 2021 में होनी थी, रीशेड्यूल्ड हो गई है 2022 के लिए। आपको बताना है कौन सी कंट्री इसको होस्ट करेगी। देखिए जापान के फुकुओका में 2021 में ये चैंपियनशिप होनी थी, अब 2022 में ये चैंपियनशिप वापस जापान के फुकुओका में ही होगी। तो आप याद रखिएगा फीना एक्वेटिक वर्ल्ड चैंपियनशिप 2022 में जापान के फुकुओका में होगी। 2021 में क्यों नहीं हो रही? क्योंकि जो ओलंपिक 2020 में होना था वो पोस्टपोन होकर 2021 में चला गया, तो उनकी डेट क्लैश करने लगी, इसीलिए 2022 में ये ऑर्गेनाइज होगी आपकी एक्वेटिक चैंपियनशिप। और कल मैंने आपको बताया था कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स, ये भी पोस्टपोन हो गए हैं, हालांकि वो जापान में नहीं होंगे, वो कैरेबियन कंट्री में होंगे। और आपकी फिना एक्वेटिक वर्ल्ड चैंपियनशिप जापान में होगी। ये नाइनटीन्थ एडिशन है फिना एक्वेटिक चैंपियनशिप का। एटीन्थ एडिशन कहाँ हुआ था? तो ग्वांगझू साउथ कोरिया में एटीन्थ एडिशन हुआ था। और ट्वेंटियथ एडिशन अगला वर्ष कहाँ होगा? 2023 में होगा। कहाँ? दोहा, कतर की कैपिटल दोहा में होगा स्विमिंग चैंपियनशिप फिना। अब आप सोच रहे होंगे फिना क्या है? फेडरेशन इंटरनेशनल डी नेशन, ये है फिना का फुल फॉर्म। ये ग्लोबल लेवल पर स्विमिंग चैंपियनशिप ऑर्गेनाइज करने के लिए गवर्निंग बॉडी है। 1908 में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर इसका लोसाने स्विट्जरलैंड में है। और प्रेसिडेंट कौन है? जूलियो मैंगलियो। जूलियो मैंगलियो इसके प्रेसिडेंट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं। Famous discus throw player Sandeep Kumari banned for 4 year due to dope test failing, belongs to which Indian state? Recently famous disc जो डिस्क थ्रो प्लेयर होती हैं संदीप कुमारी, उन पर बैन लगा दिया है क्योंकि डोपिंग टेस्ट में वो फेल हो गई हैं। 4 वर्ष का बैन लगाया गया है। आपको बताना संदीप कुमारी किस स्टेट से बिलोंग करती हैं? ये हरियाणा की रहने वाली हैं। Recently वाडा वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी ने संदीप कुमारी पर 4 वर्ष का बैन लगा दिया है क्योंकि ये डोप टेस्ट में फेल कर गई हैं। मैं बता दूं वाडा की बात करते हैं क्योंकि संदीप कुमारी मैंने बता दिया हरियाणा की रहने वाली हैं। वाडा यानी वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी 1999 में स्थापना हुई थी इसकी। हेडक्वार्टर कहाँ है? मॉन्ट्रियल कनाडा। मॉन्ट्रियल कनाडा में इसका हेडक्वार्टर है और प्रेसिडेंट है इसके विटोल्ड बांका। तो आप इतना याद रखें, वाडा ने रिसेंटली संदीप कुमारी पर 4 वर्ष के लिए बैन लगा दिया है और ये डिस्कस थ्रो प्लेयर हैं हरियाणा की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state started agro entrepreneurship entrepreneur facilitation desk for new startups? तो नए स्टार्टअप्स के लिए एग्रो एंटरप्रेन्योर फैसिलिटेशन, फैसिलिटेशन डेस्क किस स्टेट ने स्टार्ट की है? रिसेंटली त्रिपुरा ने स्टार्ट की है। एग्रीकल्चर में स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने के लिए त्रिपुरा ने एग्रो एंटरप्रेन्योर फैसिलिटेशन डेस्क स्थापित की है। यहाँ पे एग्रीकल्चर से रिलेटेड जितने भी स्टार्टअप्स होंगे उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जाएगा, आप इतना याद रखेंगे। बात करते हैं त्रिपुरा की। सीएम कौन है? बिप्लब कुमार देव यहाँ के सीएम हैं। गवर्नर हैं रमेश बैस जी। जब भी त्रिपुरा की बात आए तो आप याद रखिएगा त्रिपुरा 3 तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है और जो रेड क्लिफ लाइन है जो भारत पाकिस्तान को डिवाइड करती है, वही रेड क्लिफ लाइन भारत बांग्लादेश को भी डिवाइड करती है, क्योंकि त्रिपुरा 3 तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, आप यहाँ देख सकते हैं। तो पश्चिम बंगाल के बाद सबसे ज़्यादा बांग्लादेश की सीमा कौन बनाता है? साथ में त्रिपुरा बनाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं, इंटरनेशनल फायर फाइटर्स डे किस तारीख को ऑब्जर्व किया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 4 मई को international fire fighters day observe किया जाता है। 4 तारीख को ही क्यों ऑब्जर्व किया जाता है? क्योंकि 1998 में ऑस्ट्रेलिया में बहुत बड़ी बुश फायर्स लग गई थी। वहाँ पे जो फायर कर्मचारी थे, आग बुझाते वक्त 5 फायर्स कर्मचारी की मौत हो गई थी 4 मई को, इसीलिए उनकी याद में हर वर्ष 4 मई को फायर फाइटर्स डे मनाया जाता है। 1 मई को आपको याद है इंटरनेशनल लेबर डे मनाया गया था, मैंने आपको बताया था, और उसी दिन गुजरात एंड महाराष्ट्र डे भी मनाया गया था। 2 मई को वर्ल्ड ट्यूना डे मनाया गया था, मछली के विषय में जानकारी प्रोवाइड करने के लिए, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने के लिए। 3 मई को वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे मनाया गया था और आज 4 मई है, इस दिन वर्ल्ड वाइड मतलब इंटरनेशनल फायर फाइटर्स डे मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं, India's first COVID nineteen test bus launch in which city? Recently Mumbai में इंडिया की पहली कोविड नाइन्टीन टेस्ट बस लॉन्च की गई है। इस बस की कैपेसिटी एक महीने में 50 मिलियन लोगों का कोविड टेस्ट करने की है, यानी एक महीने में ये 5 करोड़ लोगों का कोविड नाइन्टीन टेस्ट कर सकती है, इस बस की कैपेसिटी है। रिसेंटली मुंबई में लॉन्च की गई है और लॉन्च किसके द्वारा की गई है? आईआईटी एलमनी। आप यहाँ देख सकते हैं आईआईटी एलमनी द्वारा लॉन्च की गई है, यानी Indian Institute of Technology Alumni Council. अब आपको डाउट हो रहा होगा कि आईआईटी एलमनी काउंसिल होता क्या है। भारत में इस समय 23 आईआईटीज़ हैं। इन 23 आईआईटीज़ से कुछ स्टूडेंट्स और प्रोफेसर ने मिलकर आईआईटी एलमनी काउंसिल 2018 में बनाई थी, जो इंडिया के लेवल पे या ग्लोबल लेवल पे इंडिया की आईआईटीज़ की वॉइस को मजबूती से रखता है। तो ये है आपकी आईआईटी एलमनी काउंसिल। रिसेंटली इसने एक कोविड नाइन्टीन टेस्ट, टेस्ट बस लॉन्च की है। कहाँ पे? मुंबई में लॉन्च की है, जो 50 मिलियन लोगों का एक महीने में कोविड नाइन्टीन टेस्ट करने की क्षमता रखती है। तो आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं, मत कर forward campaign started by which social media platform? तो किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने मत कर फॉरवर्ड कैंपेन लॉन्च किया है? रिसेंटली टिकटॉक ने मत कर फॉरवर्ड कैंपेन लॉन्च किया है और ये देख सकते हैं फेक न्यूज़ को प्रसारित होने से रोकने के लिए ये मत कर फॉरवर्ड कैंपेन लॉन्च किया गया है टिकटॉक के द्वारा। यहाँ पे विराट कोहली हैं, आयुष्मान खुराना है आपकी, और दो हीरोइंस भी हैं, ये जो है प्रमोट कर रही हैं। पर्पज़ है कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर फेक न्यूज़ या अफवाहों को फैलने से रोका जाए। तो टिकटॉक ने लॉन्च किया है। बात करते हैं टिकटॉक की। बाइट डांस, बाइट डांस द्वारा टिकटॉक को 2012 में बनाया गया था, बाद में 2018 में म्यूजिकली के साथ मर्ज हो गया था। तो टिकटॉक एक चाइनीज़ वीडियो शेयरिंग ऐप है, आप इतना याद रखेंगे। बाइट डांस ने बनाया था इसको, कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which state government launched CM urban employment guarantee scheme for urban youth? तो अर्बन यूथ के लिए CM urban employment guarantee scheme को लॉन्च किया है हिमाचल प्रदेश सरकार ने। इस समय कोविड नाइन्टीन चल रहा है, कई युवा बेरोजगार हो गए हैं, इसलिए शहरी युवाओं को रोजगार देने के लिए हिमाचल प्रदेश सरकार ने CM urban employment guarantee scheme यानी सॉरी मुख्यमंत्री शहरी रोजगार गारंटी योजना चलाई है हिमाचल प्रदेश सरकार ने। इसमें क्या होगा? शहरी युवाओं को 120 दिनों का, यानी अर्बन यूथ को 120 दिनों का रोजगार प्रोवाइड किया जाएगा, आप याद रखिएगा। बात करते हैं हिमाचल प्रदेश की। आप यहाँ देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश रिसेंटली पोल्यूशन कम होने की वजह से हिमाचल प्रदेश में स्थित धौलाधर पर्वत श्रेणियाँ पंजाब से ही दिखने लगी हैं। लगभग ढाई सौ किलोमीटर दूर से ये धौलाधर श्रेणियाँ देखी जा सकती हैं। हिमाचल प्रदेश की समर कैपिटल कौन सी है? शिमला। और विंटर कैपिटल कौन है? धर्मशाला। हिमाचल हिमाचल प्रदेश के गवर्नर कौन है? बंदारू दत्तात्रेय। और सीएम कौन है? Jairam Ramesh Thakur. Pin valley national park Himachal Pradesh का बहुत फेमस नेशनल पार्क है, तो आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Name the rover contest was started by which space agency? तो नेम द रोवर कॉन्टेस्ट को नासा ने लॉन्च किया था। क्यों लॉन्च किया था? नासा मार्स पे अपना नेक्स्ट रोवर भेजना चाहता है या हेलीकॉप्टर भेजना चाहता है, उसके लिए इन्होंने name the rover contest launch किया था। अब इसको जीता किसने है, ये खास बात है। इंडियन मूल की वनीजा रूपानी, वनीजा रूपानी ने नेम द रोवर कॉन्टेस्ट को जीता है और उन्होंने रोवर को नाम क्या दिया है? इनजेन्यूटी। इनजेन्यूटी नाम दिया है रोवर को। ये देख सकते हैं आप, इनजेन्यूटी नाम दिया है रोवर को वनीजा रूपानी ने। नेम द रोवर कॉन्टेस्ट को पहले उन्होंने जीता क्योंकि उनके रोवर का नाम था इनजेन्यूटी। तो मार्स पर अपने अगले मिशन के लिए नासा रोवर का नाम रखेगा इनजेन्यूटी, आप याद रखेंगे, वनीजा रूपानी द्वारा सजेस्ट किया गया था। बात करते हैं नासा की। 1958 में नासा की स्थापना हुई थी। हमारे यहाँ डीआरडीओ की स्थापना हुई थी 1958 में। नासा की फुल फॉर्म है national aeronautics and space administration. इसके फाउंडर कौन है? ड्वाइट डी आइजनहावर। इंडिया आने वाले पहले अमेरिकी प्रेसिडेंट हैं ड्वाइट डी आइजनहावर। उन्होंने नासा की स्थापना की थी। हेडक्वार्टर नासा का वाशिंगटन में है और इसके एडमिनिस्ट्रेशन कौन है? जिम ब्रिडिस्टाइन नासा के एडमिनिस्ट्रेशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं। आज हमारी वीडियो में इतने ही क्वेश्चन थे, ये प्रीवियस वीडियो के क्वेश्चन है, सभी ने इनका जवाब सही दिया था। और ये आज की वीडियो के एक्सप्लेनेशन से क्वेश्चन है। वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी का हेडक्वार्टर आपको बताना है और आरबीआई का नेशनलाइजेशन आपको बताना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, good bye and जय हिंद।